Movie की शुरुआत में हमें एक बंदा दिखाई देता है जिसका नाम सेबेस्टियन होता है। वह अपनी बेटी एना के साथ खेल रहा होता है। तभी उन दोनों को कुछ आवाजें सुनाई देती है तो वो दोनों वहां से भागकर छिपने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन वो तीन लोग एना के सामने उसके पिता सेबेस्टियन को बुरी तरह से पीटते हैं और उनके हाथ से खाना छीन लेते हैं। जब वो खाना उठा रहे होते हैं तो पता चलता है कि ये तीनों लोग अंधे हैं, तो इसलिए सेबेस्टियन उन लोगों को नहीं मारता है, उनको जाने देता है। दरअसल हुआ ये कि पूरी दुनिया को अब अंधा होकर चलना पड़ता है, क्योंकि पृथ्वी पर एक इस प्रकार का वायरस फैल गया है जो कि आंखों के जरिए लोगों के दिमाग तक पहुंच जाता है और उनको पागल बना देता है। जिस किसी ने भी इस वायरस के कांटेक्ट में आया है या इसको देखा है उसकी मौत निश्चित है। वो बंदा हमेशा सुसाइड कर लेता है। लोग इसे शैतान भी कहते हैं, कुछ लोग इसे भगवान की तरह पूजते भी हैं। वो हमें कहानी में आगे पता चलेगा। जब लोगों को ये बात पता चली कि इस शैतान को देखने मात्र से कोई भी बंदा सुसाइड कर लेता है तो लोग घर से निकलने से पहले अपनी आंखों पर पट्टी बांध लेते हैं ताकि इस शैतान से बचा जा सके। तभी लोग इतने ज्यादा घबराए हुए हैं, कोई भी एक दूसरे पर कोई भी भरोसा नहीं करता है। पूरी दुनिया के अंदर तबाही मची हुई है। थोड़े आगे जाने के बाद सेबेस्टियन को कुछ लोगों के चलने की आवाज आती है। सेबेस्टियन उन लोगों को कहता है कि मैं जख्मी हूँ, मैं भटक गया हूँ, प्लीज मेरी हेल्प करें। वो लोग कहते हैं कि हम तुम्हें अपने साथ नहीं ले जा सकते। एक अनजान आदमी पर भरोसा करना काफी भारी पड़ सकता था, लेकिन सेबेस्टियन उन्हें लालच देता है। सेबेस्टियन कहता है कि मैं जानता हूँ जनरेटर कहाँ है जिससे हमें बिजली मिलेगी और हम खुद को गर्म रख पाएंगे। वो कहता है कि मैं एक इंजीनियर हूँ, तुम मेरा भरोसा कर सकते हो, मैं तुम्हें जनरेटर दिला दूंगा। उन्हें मैं अकेला नहीं ला सकता, वो काफी ज्यादा भारी है। इसलिए वो लोग सेबेस्टियन की बात मान लेते हैं और सेबेस्टियन को अपने साथ ले जाते हैं। उनके ग्रुप में एक डॉक्टर भी होती है जो कि सेबेस्टियन का इलाज करती है। वो लोग उसे खाना देते हैं, रहने के लिए जगह देते हैं। जब रात को खाना खाकर सभी लोग सो जाते हैं, सुबह मॉर्निंग में सबसे पहले सेबेस्टियन उठ जाता है और वो धीरे से जिस बस के अंदर सभी लोग सो रहे होते हैं उसी बस की चाबी लेकर बस को भगाने लग जाता है। अब सभी लोगों की आंखें खुल जाती है। वो लोग कहते हैं कि सेबेस्टियन तुम हमें कहाँ ले जा रहे हो। सेबेस्टियन बिना कुछ बोले गाड़ी को भगाता रहता है और उस बस को उस शेल्टर हाउस से बाहर ले जाता है। सभी लोग समझ जाते हैं कि सेबेस्टियन ने हमारे साथ धोखा किया है, वो हमें बाहर ले जाकर मरवाना चाहता है और उस बस को बाहर ले जाकर एक्सीडेंट करवा देता है और सभी लोग बुरी तरीके से जख्मी हो जाते हैं। अब हमें यह पता चलता है कि सेबेस्टियन भी उस शैतान के वश में है और वो जो कहता है वो वही करता है। अब हमें यहाँ पर पता चलता है कि सेबेस्टियन पूरी तरीके से पागल है। शैतान को देखने बाद भी सेबेस्टियन सुसाइड नहीं करता है। अब बस से उतरकर मार्शल अपनी आंखें खोलता है तो उस शैतान को गलती से देख लेता है और वो वहीं पर अपनी जान ले लेता है। जब एक लड़की बस से निकलती है और वो अपनी आंखें बंद कर लेती है तो सेबेस्टियन जबरदस्ती उसकी आंखें खोल देता है ताकि वो उस ताकत को जो ये भगवान मानता है उसे देख सके और उसे मुक्त कर सके और वो लड़की भी सुसाइड कर लेती है। सेबेस्टियन का ये मानना होता है कि वो इन लोगों की मदद कर रहा है ताकि ये लोग असली जगह पर पहुंच सके और इनको भी बेहतर हुरे मिल सके। कहानी के अंत में एक बहुत अच्छा ट्विस्ट खुलेगा, वीडियो अंत तक जरूर देखें। अब हमें नौ महीने पहले का समय दिखाया जाता है जहां पर सेबेस्टियन इंजीनियर होता है और उसे खबर मिलती है कि उसके सारे वर्कर एक टरबाइन के अंदर कूद कर अपनी जान दे रहे हैं। उसको समझ नहीं आता ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं। तभी उसकी पत्नी का उसके पास कॉल आता है। वो कहती है कि सेबेस्टियन तूने क्या न्यूज देखी? तो सेबेस्टियन कहता है हाँ, सभी वर्कर्स ने अपनी जान ले ली। तो उसकी पत्नी उसे समझाती है कि नहीं, जल्दी से टीवी देखो। जब सेबेस्टियन टीवी को देखता है तब उसे पता चलता है कि पूरी दुनिया में एक ऐसा वायरस फैल चुका है जो कि लोगों को पागल बना देता है और वो लोग खुद की जान ले लेते हैं। इससे बचने का एक ही उपाय होता है, अपनी आंखें बंद कर लो।
या आंखों पर किसी प्रकार की पट्टी बांध लो। तब उसकी पत्नी कहती है कि तुम क्या एना को स्कूल से लेके आ जाओगे? तो सेबेस्टियन स्कूल जाता है और वहाँ पर अपनी बेटी एना को लेकर वापस घर की तरफ आता है। जब वो अपनी पत्नी को देखता है और वो रोड क्रॉस करके आ रही होती है, तभी उसकी पत्नी का एक्सीडेंट हो जाता है और वही मारी जाती है। अब सेबेस्टियन और उसकी बेटी एना दो ही बचे होते हैं। वो दोनों जैसे तैसे इस दुनिया के अंदर अब सर्वाइव कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर हर कोई एक दूसरे का दुश्मन होता है। अगले दिन सेबेस्टियन जब खाना ढूंढने निकलता है तो वहाँ पर उसे एक लड़की दिखाई देती है। सेबेस्टियन वो लड़की को कहता है कि कुछ लोगों ने मुझे बहुत मारा, मुझे रहने के लिए जगह चाहिए, मैं अकेला हूँ। सेबेस्टियन जैसे लड़की की तरफ बढ़ रहा होता है तभी वहाँ पर डॉग सेबेस्टियन पर हमला कर देते हैं, क्योंकि उस लड़की के साथ दो बंदे और दो कुत्ते होते हैं। जब वो लोग बात कर रहे होते हैं तभी वहाँ पर वो शैतान आ जाता है और कुत्ते पहले ही उसे भाप लेते हैं और वो जोर जोर से भौंकने लग जाते हैं। तभी उनमें से एक बंदा जिसका नाम राफा होता है वो कहता है कि हमें यहाँ से निकलना चाहिए, लेकिन ये लड़की कहती है कि हमें इसे साथ ले जाना चाहिए। सेबेस्टियन कहता है कि मेरी हेल्प करो, मुझे भी साथ ले चलो। तो राफा कहता है कि यहाँ पर हम कोई समाज सेवी नहीं है। दोबारा सेबेस्टियन इन लोगों को वही बातें बताता है। वो कहता है कि मैं इंजीनियर हूँ और मुझे पता है कि जनरेटर कहाँ पर है, मैं तो उन लोगों की मदद कर सकता हूँ, मुझे अपने साथ ले चलो। और ये लोग बेवकूफ बन जाते हैं और सेबेस्टियन को अपने साथ ले जाते हैं और वो सभी लोग एक बॉम्ब शेल्टर के अंदर रह रहे होते हैं। सेबेस्टियन समझ जाता है कि इनको एक साथ मारना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा, इन्हें कैसे भी बहाना करके बाहर ले जाना होगा। तो सेबेस्टियन वहाँ पर एक रह रही अनाथ लड़की के साथ बात करता है जो कि जर्मन बोल रही होती है और सेबेस्टियन को जर्मनी भाषा आती है। वो दोनों जर्मनी भाषा में आपस में बात कर रहे होते हैं। वो लड़की अपनी दुखानी बता रही होती है। वो कहती है कि मैं अपनी मॉम के साथ ही और कैसे सारे लोग अपनी जान ले रहे थे। दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ था, लेकिन ज्यादा भीड़ की वजह से, धक्का लगने की वजह से वो अलग हो गई। और साथ में वो छोटी बच्ची जिसका नाम सोफिया होता है वो ये भी बताती है कि यहाँ पर एक किला है जो कि पूरी तरह से सील्ड है, जो कि उसने रेडियो पर सुना था। वहाँ पर काफी ज्यादा लोग हैं और एक केबल तार की वजह से वहाँ पर जाया जा सकता है, जिससे कि वो जीव वहाँ पर ना पहुंचे और ना ही कोई इंसान सीधे वहाँ से पहुंच सकता है। राफा कहता है मुझे भी ये बात काफी ज्यादा सही लगी, अगर मेरे भी हाथ में ये होता तो मैं भी एक ऐसे किले को ढूंढता और उसे पूरी तरीके से सील कर देता। ये प्लान काफी अच्छा है। लेकिन कुछ वो लोग उस शेल्टर हाउस से बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं होते हैं। एक बूढ़ा कपल जो होता है, लेकिन फाइनली वो सभी लोग वोटिंग करते हैं और सभी लोग मान जाते हैं कि अब हमें जाना ही पड़ेगा। उनका कहना यह होता है कि हम लोग कब तक इस जगह पर रहेंगे, कभी तो हमारा खाना खत्म हो जाएगा और हमें बाहर जाना होगा, कल करे सो आज कर, आज करे सो अब। तो वो अभी वहाँ से निकल जाते हैं। इसी के बीच राफा सेबेस्टियन से उस जनरेटर के बारे में पूछता है तो सेबेस्टियन कहता है कि मेरे पास कोई जनरेटर नहीं है, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम सब लोगों से झूठ बोला ताकि मुझे रहने के लिए जगह मिल सके और मैं तुम्हारे साथ रह पाऊँ। राफा को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है, वो उसे मारने की कोशिश करता है लेकिन सभी लोग उसे रोक देते हैं। वो उसे मना करते हैं कि नहीं, ये काफी ज्यादा डरावा लग रहा है, इसको मदद की जरूरत है। राफा कहता है कि ये लोग हम लोगों को मरवा के मानेगा, हम लोगों को इसकी बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए। राफा मान जाता है। राफा को भी पता है ज्यादा दिन वो लोग अंधेरे में नहीं रह सकते, उन्हें इस किले को ढूंढना ही होगा। तो सभी लोग कल सुबह निकलने का प्लान बनाते हैं। किन जब रात होती है तो सेबेस्टियन अपना काम कर देता है। वो डॉग्स की जो रस्सी होती है उसे आधा कट कर देता है ताकि जब सुबह डॉग शैतान के आने पर भौंकते हैं और भागने की कोशिश करते हैं तो वो रस्सी टूट जाए और चारों तरफ अफरा तफरी मच जाए। और हुआ वैसा ही, Next day जब सुबह लोग निकल जाते हैं और शैतान की एंट्री होती है, तभी डॉग्स भौंकते हुए बेकाबू हो जाते हैं और इस खिंचातानी में उन डॉग्स की रस्सी टूट जाती है। जब राफा अपने डॉग को वापस बुला रहा होता है तो उसे काफी अजीब आवाजें सुनाई देती है। उसे ये लगता है कि वो शैतान उसे मार रहा है, लेकिन ये सब उस शैतान की चाल होती है जो कि हर तरीके से लोगों को भ्रमित करता है। और जैसे ही राफा अपनी आंखों से पट्टी हटाता है, राफा उस शैतान के कंट्रोल में आ जाता है और पास में खड़ी एक कार से अपना सर दे मारता है और वहीं पर अपनी जान गंवा देता है। जैसे तैसे वो सभी लोग वापस एक घर के अंदर जाकर छुप जाते हैं। घर के अंदर आने के बाद वो सभी लोग सारी खिड़कियों को बंद कर देते हैं और घर के अंदर कुछ खाना वगैरह ढूंढने की कोशिश करते हैं। साथ में उस बूढ़े कपल के हाथ पर डॉग ने काट लिया होता है और उसके लिए एंटीबायोटिक भी ढूंढते हैं। सेबेस्टियन, ओक्टियो और क्लेरा तीनों पूरे घर की तलाशी लेते हैं और उन्हें एंटीबायोटिक मिलती है। जब सेबेस्टियन एक कमरे के अंदर जाता है तो उसकी खिड़की खुली होती है। तभी उसकी बेटी कहती है कि हमें ओक्टियो को बचाना होगा, पापा उसको मत बताना कि खिड़की खुली है। सेबेस्टियन ओक्टियो को कहता है कि सारी खिड़कियां बंद है, तुम आ सकते हो। ओक्टियो जब आता है और अपनी आंखों से पट्टी हटाता है और वो गलती से उस जीव को देख लेता है और वो टेबल से चाकू उठाता है और खुद की जान ले लेता है। तो सेबेस्टियन अपनी बेटी को कहता है कि मुझे नहीं दिखी, इसकी रूह नहीं दिखी। दरअसल ये सब कुछ उस जीव की वजह से सेबेस्टियन उसके कंट्रोल में होता है। वो सेबेस्टियन के दुख को तोड़ मरोड़ कर उसे भ्रम में डाले होता है। वो उसे ये यकीन दिला देता है कि वो एक मसीहा है जो कि लोगों को बचा रहा है। तभी वहाँ पर क्लेयर आ जाती है। क्लेयर कहती है क्या हुआ? तो सेबेस्टियन कहता है कि ओक्टियो ने गलती से खिड़की खुली छोड़ दी होगी और वो मारा गया। वो लोग वहाँ से भागकर जब दूसरे घर की तरफ जा रहे होते हैं तभी कुछ लोग जिनकी आंखों पर पट्टी नहीं बंधी होती है वो खुले देख सकते हैं। ये वे लोग होते हैं सिद्ध पुरुष जिनका दिमाग पहले से खिसका हुआ होता है। वो उस शैतान को भगवान समझते हैं। ये कुछ भी हो सकता है, ये जीव परग्रही प्राणी हो सकता है। और वो सभी लोगों को जबरदस्ती आंखों से पट्टी हटाकर उन्हें देखने के लिए मजबूर कर देते हैं। भागते भागते वो बूढ़ा कपल वहीं पर गिर जाता है। सेबेस्टियन क्लेरा और सोफिया को लेकर एक घर के अंदर चले जाते हैं। क्लेरा सेबेस्टियन की इतनी फुर्ती देखकर समझ जाती है कि ये बंदा भी देख सकता है। जब उसके गोगल को हटाकर देखती है तो उससे साफ दिखाई देता है, तुम भी उन लोगों की तरह हो जो कि उस शैतान को देख सकता है। और वो बाहर है बूढ़ा कपल उस शैतान को देखकर वहीं मारे जाते हैं। क्लेरा कहती है कि तुम धोखेबाज हो, तुमने हमारे साथ धोखा किया है, तुमने ही सभी लोगों को मारा है। सेबेस्टियन कहता है कि नहीं, मैंने किसी को नहीं मारा है, मैं सिर्फ उन्हें बचा रहा था। अब धीरे धीरे सेबेस्टियन का जहन खुल रहा है, उसे अपनी बेटी पर विश्वास कम हो रहा है, वो रियलिटी को समझ पा रहा है। तभी क्लेरा सोफिया को भागकर ऊपर छत पर ले जाती है। सेबेस्टियन उसके पीछे आ जाता है। सेबेस्टियन क्लेरा को समझाता है कि मुझे एक मौका दो, मैं जान चुका हूँ उस शैतान ने मेरे दिमाग के साथ खेला है, मैं पूरी तरह से टूट चुका था, मैं सब कुछ ठीक करना चाहता हूँ। दरअसल सेबेस्टियन जब भी सोफिया को देखता है उसे अपनी बेटी की याद आती है जो कि इन सिद्ध पुरुषों की वजह से, पागल लोगों की वजह से मारी गई, क्योंकि इन लोगों ने जबरदस्ती उसकी आंखें खुलवा दी थी और शैतान को देखने की वजह से सेबेस्टियन के सामने उसकी बेटी ने छत से कूदकर अपनी जान दे दी। और ये सदमा सेबेस्टियन बर्दाश्त नहीं कर पाया और वो भी पूरी तरीके से पागल हो गया। और शैतान को देखने के बाद उसे ये एहसास होने लगा कि उसकी बेटी हमेशा उसके साथ है और वो शैतान उस बेटी के रूप में उसे सारे गलत काम करवाता रहा, लोगों को मरवाता रहा। उसे ये हमेशा यकीन दिलाया कि तुम इन लोगों को मार दो और पूरी फैमिली तुम लोग एक साथ हो गए। लेकिन जब वो सोफिया को देखता था वो रियलिटी समझ चुका है कि उसकी एना बेटी मारी गई, वो रियल जिंदगी में नहीं है। वो कहता है कि मुझे सोफिया को बचाने दो, मैं ही हूँ जो तुम लोगों को वहां तक ले जा सकता हूँ। सेबेस्टियन एक कार को लेकर उन लोगों को उस केबल तक जहाँ पर वो उड़न खटोला होता है वहाँ पर पहुंच जाते हैं।
वो क्लेरा और सोफिया को ऊपर जाकर यहाँ से भागने को कहता है। वो कहता है कि मैं तब तक इन लोगों को यहाँ पर रोकता हूँ, वरना ये लोग तुम लोगों को वहाँ से जाने कभी नहीं देंगे। क्लेरा सोफिया को लेकर जब ऊपर पहुँचती है तो धीरे धीरे चढ़ती है, क्योंकि उनकी आंखों पर पट्टी होती है, लेकिन इतने धीरे में वो कभी ऊपर नहीं पहुंच पाएंगे। तो क्लेरा अपनी आंखों की पट्टी हटा देती है, अपनी जान की बाजी लगा देती है। वो किसी भी हालत में सोफिया को बचाना चाहती है। जब वो लोग ऊपर पहुंचते हैं तो क्लेरा जैसे ही लीवर को खींचती है, लेकिन उसे पता चलता है कि इसके अंदर बिल्कुल भी एनर्जी नहीं है, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी पूरी दुनिया में है ही नहीं। तो वहाँ पर एक बड़ी सी घंटी होती है, उस घंटे को बजाकर उस जीव को यहाँ पर बुला लेती है, क्योंकि उसके अंदर काफी ज्यादा एनर्जी होती है। जहाँ भी वो जाता है तो इलेक्ट्रॉनिक आइटम प्रभावित होते हैं। क्लेरा अपने उस सोफिया के आंखों पर पट्टी बांध देती है। जैसे ही वो जीव वहाँ पर पहुंचता है तो वो उड़न खटोला सोफिया के पास आ जाता है और सोफिया उसके अंदर वो जंप लगा देती है और दरवाजे को बंद कर लेती है। वहीं दूसरी तरफ सेबेस्टियन उन लोगों से फाइट करता है। वो सेबेस्टियन को उसकी बेटी के रूप में दिखाकर काफी ज्यादा भ्रमित करता है, लेकिन सेबेस्टियन अब पूरी तरह से समझ चुका है। वो कहता है कि तुम एक शैतान हो, मैं शैतान की पूजा नहीं करता, और वो उन लोगों से अपनी मरी हुई बेटी का बदला भी ले लेते हैं। और साथ में सेबेस्टियन काफी ज्यादा जख्मी हो जाता है, लेकिन सेबेस्टियन की कुर्बानी खराब नहीं जाती। अब सोफिया और क्लेरा उस किले तक पहुंच जाते हैं जहाँ पर आर्मी होती है। वो उन्हें चेकअप के लिए ले जाती है और वहाँ पर हमें पता चलता है कि कुछ एक्सपेरिमेंट पे हो रहे हैं। जो लोग उन्हें देख पाते हैं उनके ब्लड से एंटीबॉडीज मिल सकते हैं, जो कि उन्हें प्रयोग में चूहे पर करते हैं। और इस तरह से सोफिया जब वहाँ पर पहुंचती है तो उसे अपनी मॉम मिल जाती है जो पहले से वहाँ पर होती है, और उसकी मॉम क्लेरा का धन्यवाद करती है और मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। Thank you दोस्तों।